कौन सा रोल नंबर फिल करेंगे JEE मेन या नीट एग्ज़ाम में या कोई भी अपकमिंग एग्ज़ाम हो, कौन सा वैलिड होगा रोल नंबर? क्योंकि सर हमारे पास दो रोल नंबर है और उसके साथ साथ अभी हम Appearing है या Passed है, क्या फिलअप करें, वो बहुत बड़ा कंसर्न है स्टूडेंट्स के लिए। तो इसीलिए आज के इस वीडियो में मैं पूरा डिटेल में समझाऊंगा, ठीक है। सबसे पहली बात, 2023 में अगर आपका जो सर्टिफिकेट में मार्कशीट में 5 सब्जेक्ट से, ठीक है, और दूसरा सिनेरियो है 2023 में आपके 6 सब्जेक्ट से, तो अगर 6 सब्जेक्ट थे, एक सब्जेक्ट में आपका Compartment आया था, उसका मतलब क्या है, ओवरऑल में, ओवरऑल में आप पास थे, ओवरऑल आप पास थे। तो जो एक सब्जेक्ट था वो किस कैटेगरी में चला गया, वो आपका Improvement कैटेगरी में चला गया, ये Improvement कैटेगरी में चला गया। इतना आपको समझ रखना है। नेक्स्ट है कि अगर आपका 5 सब्जेक्ट था, कोई भी सब्जेक्ट मतलब सब्जेक्ट हो सकता है, क्योंकि स्टूडेंट्स जो है ना वो तरह तरह के क्वेरीज पूछते हैं, तो मैंने सोचा कि सभी को एड्रेस करके ये वीडियो बनाता हूँ। तो अगर आपका 5 सब्जेक्ट था, ओनली 5 सब्जेक्ट, ऐसा मत सोचो कि सर Compartment तो एक सब्जेक्ट में था, इसमें था, मैं ओवरऑल सब्जेक्ट की बात कर रहा हूँ। जितने में आपने एग्जाम दिया, आपके मार्कशीट में जितना सब्जेक्ट था, एडमिट कार्ड में था, वो उसकी बात कर रहा हूँ। तो ओवरऑल अगर 2023 में 5 सब्जेक्ट था और साथ में आप Compartment लिखा गया था ओवरऑल में, ओवरऑल में Compartment लिखा गया था, तो आपने Compartment में फॉर्म भरा होगा, ठीक है। ये याद रखो कि आपने Compartment में फॉर्म भरा नहीं होगा अगर आपके 6 सब्जेक्ट होंगे, क्योंकि एक सब्जेक्ट एडिशनल में चला जाता है। इस केस में क्या होता है, एडिशनल सब्जेक्ट हो जाता है, additional subject equals to compartment. वो जो Compartment की आप बात कर रहे हो ना, वो एडिशनल सब्जेक्ट की बात कर रहे हो आप, इसीलिए आप समझ नहीं पा रहे हो कि क्या बात हो रहा है। तो एडिशनल में चला जाता है, इसीलिए आप ओवरऑल पास हो जाते हो और Improvement आ जाता है आपका। अभी सर बताइए, ये तो ठीक है, समझ आ गया किसमें हम फॉर्म भरे, बट हम लोग Appearing लिखें या Passed लिखें और मार्कशीट में क्या लिखाएगा, ठीक है। बहुत बड़ा डाउट है, इसीलिए मैं समझा रहा हूँ। ओवरऑल अगर आपके 5 सब्जेक्ट थे, आप Compartment हो, तो आप पास नहीं हुए हो, तो आप 2023 पास आउट नहीं हो, 2024 में पास आउट हो गए, तो आपके मार्कशीट में जो लिखा आएगा ना 2024 पास आउट लिखा आएगा, ठीक है, 2024। और आप जब JEE मेन का फॉर्म फिलअप करोगे तब आपको Appearing लिखना है, JEE मेन हो या नीट हो, अपियर कर सकते हो, एलिजिबल हो, बट ये फिलअप करना पड़ेगा आपको। Compartment में 2024 पास आउट Appearing लिखना पड़ेगा। बट अगर इनकी बात करें जो 6 सब्जेक्ट थे, ओवरऑल तो पास हो चुके हैं ना, वो पासिंग ईयर कौन सा है इनका, अगर पासिंग ईयर आप लिखोगे पासिंग ईयर, ये तो 2023 में ही पास आउट हो गए, वो तो अभी Improvement के लिए मार्क्स बढ़ाने के लिए एक सब्जेक्ट में, अ, एग्जाम दे रहे हैं। तो ये जो स्टूडेंट्स होंगे ये 2023 पास आउट हैं और ऑलरेडी पास हो चुके हो, तो आप फॉर्म में क्या भरोगे, पास्ट भरोगे। ये है, अ, ब्रीफ कैलकुलेशन, समझ पा रहे हो? तो इसको अभी मैंने क्या किया, हेडिंग के साथ अच्छे से लिख लिया। आप इसको देख के और बेहतरीन तरीके से समझ सकते हो कि सब्जेक्ट में मतलब कितने सब्जेक्ट थे उस पर डिपेंड करता है। आपका ओवरऑल पास या फेल लिखा था, अगर एक सब्जेक्ट में Compartment है 5 सब्जेक्ट में से, तो ओवरऑल आपका Compartment है और फॉर्म फिल में आपने Compartment का फॉर्म फिलअप किया होगा, तो पास आउट ईयर आपका कौन सा होगा, 2024 होगा, मार्कशीट में 2024 होगा। JEE और नीट की फिलअप कर रहे हो फॉर्म तो आपको Appearing लिखना पड़ेगा। बट जिन लोगों का 6 सब्जेक्ट था एडिशनल सब्जेक्ट में चला गया होगा जो Compartment है, इसको इसलिए एडिशनल सब्जेक्ट को हम Improvement बोलेंगे, ठीक है। इसलिए आपने Improvement में फॉर्म फिलअप किया होगा जिस सब्जेक्ट में आप फेल हुए हो, एडिशनल सब्जेक्ट हो गया होगा फेल वाला, आरटी, फेल भी तो नहीं बोलेंगे हम, आरटी ही बोलेंगे। ओवरऑल पास हो, पासिंग ईयर आपका 2023 है और JEE NEET में जब आप भरोगे तो Passed लिख के भरोगे। बस इतना सा अपडेट था, ये आपको समझना बहुत ज़रूरी था। अगर आपको ये समझ आ गया कमेंट में लिख दो जी सर समझ आ गया, अभी अच्छे से हम फॉर्म फिलअप कर लेंगे इसी बेसिस में। मार्कशीट के बारे में फिर से डाउट हो रहा है तो और एक वीडियो बना दूंगा, बट इसमें भी मैंने समझा दिया कि मार्कशीट में क्या होगा कैसे होगा। Thank you.